हेलो my dear students, तो एक बार फिर से स्वागत है आपका Einstein Study Circle के इस यूट्यूब चैनल पर। और आज के वीडियो में हम लोग क्लास इलेवेंथ modelset को आगे लेकर के चलेंगे, क्योंकि आपका एग्जाम तीन चार दिन के अंदर होने वाला है। तो हम कोशिश यही करेंगे कि इसको आज और एक और वीडियो में इसको पूरा सोल्व करके और मैं आपको दे दूं, ताकि आप इसको पढ़ के जाएं और एग्जाम में एक भी क्वेश्चन ना छूटे। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बाकी और भी सब्जेक्ट का आपको तो मिल गया है वीडियो, और बाकी यही केमिस्ट्री फिजिक्स बचा है जो कि ये भी मिल जाएगा। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने क्या किया था, क्वेश्चन नंबर ग्यारह तक सोल्व किया था। क्यों? क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो चुका था। क्वेश्चन बहुत ईजी है एकदम, अगर आप न्यूमेरिकल्स वगैरह बनाते हैं, अगर ठीक से सिलेबस को पढ़े होंगे तो दस दस सेकंड का एक क्वेश्चन है, लेकिन चूंकि मुझे समझाना पड़ता है तो समय थोड़ा ज़्यादा लगता है। आप वीडियो को पूरा देखें और देख करके उसको नोट भी करें। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज बारह नंबर क्वेश्चन से सॉल्व करेंगे modelset को। तो देखिए बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस स्पीसीज का आकार सबसे बड़ा और सबसे छोटा है। मतलब कुछ आपको यहाँ पे अणु, परमाणु, आयन दिए गए हैं, और सॉरी अणु नहीं है, परमाणु और आयन है, यानी एटम एंड मॉलिक्यूल्स है। और उसमें से आपको सेलेक्ट करना है भाई कि किसका जो आकार है वो सबसे बड़ा और सबसे छोटा है। क्या क्या है दिया हुआ है, मैग्नीशियम और मैग्नीशियम आयन, और एल्युमिनियम और एल्युमिनियम आयन। तो देखिए अगर आपने पीरियोडिक टेबल चैप्टर का पढ़ाई अगर किया होगा ठीक से, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जैसे आप पीरियोडिक टेबल में आपको सिंपल एक रफ आइडिया होगा कि अगर किसी पीरियड में अगर हम लोग लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो परमाणु का जो साइज है यानी आकार जो है वो घटता है, वो क्या होता है, घटता है। और अगर किसी ग्रुप में ऊपर से नीचे आते हैं तो परमाणु का आकार यानी साइज बढ़ता है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें मैग्नीशियम और एल्युमिनियम का, तो देखिए अगर पीरियोडिक टेबल दिखा करके मैं अगर आपको बताऊं, ध्यान से देखिएगा, इसमें मैं पीरियोडिक टेबल आपको निकाल देता हूँ कुछ देर के लिए। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि मैग्नीशियम और एल्युमिनियम इधर आने पे जो है कि साइज घटता है, यानी कि क्लियर हो गया कि मैग्नीशियम और एल्युमिनियम अगर सिंपल रहे तो उसमें मैग्नीशियम का साइज बड़ा है, एल्युमिनियम का छोटा है। यहाँ तक क्लियर हो गया मैग्नीशियम और एल्युमिनियम का। लेकिन इसके आयंस भी दिए हुए हैं, तो चलिए अब उसका कंपेरिजन देख लेते हैं हम लोग क्या मैटर है यहाँ पे। जैसे हमको ये क्लियर हो चुका है कि अगर भाई मैग्नीशियम और एल्युमिनियम में अगर हमसे कोई पूछता कि किसका साइज बड़ा छोटा है, तो ये क्लियर हो गया कि मैग्नीशियम जो है वह बड़ा होगा एल्युमिनियम से। लेकिन अब सवाल है कि भाई हमारा जो यहाँ पे दिया हुआ है एम जी टू प्लस और दिया हुआ है ए एल थ्री प्लस, इसमें डिसाइड करें भाई, सबसे बड़ा तो मिल गया लेकिन सबसे छोटा। तो देखिए इसमें एक चीज़ आपको मैं बता देना चाहूँगा जो कि आप हमेशा याद रखिएगा कि जब भी कोई एटम जब भी कोई एटम दो चीज़ करता है, वह या तो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है या तो इलेक्ट्रॉन गेन करता है। तो जब इलेक्ट्रॉन डोनेट करके वह धनायन बनाए, क्या बनाए, धनायन, या फिर इलेक्ट्रॉन डोनेट करके धनायन बनाए या तो इलेक्ट्रॉन ले करके ऋणायन बनाए। इंग्लिश भी बता दूंगा आपको, ऋणायन बनाए। इंग्लिश में इसको बोलते हैं एनायन और इसको बोलते हैं केटायन। ध्यान से समझिएगा इसको। जब भी कोई एटम क्या है कि इलेक्ट्रॉन ले दे करके एनायन या केटायन बनाता है, तो अगर वह ऋणायन बनाता है तो याद रखिएगा उसका आकार बड़ा हो जाता है, एटम से भी बड़ा हो जाता है। जो उसका पेरेंट एटम था, जैसे यहाँ पे मैग्नीशियम ने बनाया एम जी टू प्लस, तो ये धनायन बना लिया, लेकिन हो सकता है कि कोई कोई एटम है जो इलेक्ट्रॉन लेकर के ऋणायन बनाएगा, तो उस कंडीशन में जो ऋणायन बनाएगा उसका आकार बड़ा हो जाएगा और जो धनायन बनाएगा उसका आकार छोटा हो जाता है। क्या हो जाता है? छोटा नहीं बल्कि सबसे छोटा हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि भाई ये दोनों का आकार तो छोटा ही होगा, लेकिन अब हमको डिसीजन इसमें लेना है कि दोनों में सबसे छोटा आकार किसका है। तो देखिए ये जो एग्जाम्पल आपको दिया है, ये दिया हुआ है ऐसे प्रजाति हैं जिनके पास इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर होगा। जैसे देखिएगा मैग्नीशियम के पास कितना इलेक्ट्रॉन होता है, बारह, एल्युमिनियम के पास होता है तेरह, तो अगर बारह में से इसने दो दे दिया तो इसके पास है दस इलेक्ट्रॉन। इसके पास अगर मान लीजिए दिया हुआ है तेरह, तो तेरह में से तीन दे दिया तो इसके पास भी है दस इलेक्ट्रॉन। यानी कि इस प्रकार की प्रजाति को बोलते हैं सम आयनी प्रजाति, इंग्लिश में बोले तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पेसीज बोला जाता है। और इनका अगर साइज देखें तो याद रखिएगा, मैं एक आपको अभी सिंपल ट्रिक बता देता हूँ, क्योंकि एग्जाम आपका नज़दीक है तो डिटेल तो पढ़ेंगे ही, सिलेबस में कवर करेंगे हम लोग, एनायन केटायन सबके साइज के बारे में पढ़ेंगे। लेकिन अगर किसी स्पीसीज के ऊपर अगर ये प्लस का चार्ज अगर बढ़ता जाए, प्लस का चार्ज क्या होता जाए, बढ़ता जाए, तो उसका आकार घटता जाता है। उसका आकार क्या होता जाता है, घटता जाता है। जैसे इसके ऊपर देखिएगा दो प्लस चार्ज है, इसके ऊपर तीन प्लस चार्ज है। एक ही मैं अपने से अगर ले लूँ तो एन ए प्लस अगर देखिएगा इसके पास भी ग्यारह होता है, लेकिन अगर ये दे दे एक तो हो जाएगा इस तरह से, इस पर चार्ज प्लस केवल one plus two plus three plus, इस तरह से अगर बढ़ता जाए तो जिस पर चार्ज ज़्यादा होता है, चार्ज क्या होता है, ज़्यादा होता है, उसका आकार सबसे छोटा होता है, याद रख लीजिएगा। तो इससे यही पता चला भाई कि हमको अगर ये दोनों में कंपैरिजन करने के लिए बोले तो एल्युमिनियम थ्री प्लस का चार्ज सबसे आकार सबसे छोटा होगा, यानी कि हमारा सबसे बड़ा आकार हो गया मैग्नीशियम का और सबसे छोटा हो गया ए एल थ्री प्लस का। ये डिस्कशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसको बोला जाता है, इस तरह की स्पीसीज को हम बोलते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन सबके पास सेम है, ये भी देख लेना है आपको। तो इस प्रकार के स्पीसीज को बोलते हैं आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज। क्या बोलते हैं? Iso electronic. मैं लिख देता हूं, हिंदी में इसको बोलते हैं सम आयनी प्रजाति। तो ये सब आप पीरियोडिक टेबल में पढ़े होंगे आप लोग। तो इस तरह से हमारा आंसर हो गया, सबसे बड़ा आकार हो गया एम जी का और सबसे छोटा हो गया ए एल थ्री प्लस का। आप खुद देख लीजिएगा ऑप्शन में कौन सा मैच कर रहा है हमारा। यहाँ पे देखिए एम जी और ए एल थ्री प्लस, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो गया। चलिए अब हम लोग चलते हैं, प्रोसीड करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थर्टीन तेरह की ओर कि डी ब्लॉक के तत्वों का बाह्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है। The general outer config electronic configuration of D block element. देखिए यह भी क्वेश्चन एक बड़ा ही कॉमन सा क्वेश्चन है, अगर हम इसको देखें तो।
और इस क्वेश्चन को अगर हम देखें तो देखिएगा इसमें होता क्या है। हमसे जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पूछा है, सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, मतलब एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। पहले इसको आप नोट्स कर लीजिए एक बार यार, या स्क्रीनशॉट ले लीजिए या नोट्स कर लीजिए ये सारा चीज़। तो सबसे, और ये याद रखिएगा कि लेफ्ट टू राइट जाने पे एटॉमिक साइज घटता है और नीचे जाने पे बढ़ता है, ये तो एक जनरल ट्रेंड है, आप पढ़े होंगे इसके बारे में। तो अब चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर कि general electronic configuration of D block element. तो आपके सामने अभी मैं इसको निकाल देता हूँ, देखिएगा general electronic configuration of D block element. तो देखिएगा ये कैसे निकलता है, कुछ एग्जाम्पल मैं लेकर चलता हूँ यहाँ पे। देखिए कुछ एग्जाम्पल मैं आपके आंखों के सामने लेता हूँ, ए बी सी डी और ई, काफ़ी है मेरे लिए इतना एलिमेंट, और सारे के सारे एलिमेंट मैं लूँगा डी ब्लॉक का, ध्यान से देखिएगा। सबसे ऊपर मैं लूँगा स्कैंडियम, उसके बाद मैं ले लूँगा क्रोमियम, उसके बाद मैं ले लूँगा आपका क्या ले लूँ, फेरस, उसके बाद मैं आपका ले लूँगा कॉपर, और उसके बाद मैं आपका ले लूँगा जिंक। इसमें पहले ही मैं आपको वार्निंग दे रहा हूँ कि क्रोमियम आपका एक्सेप्शन होता है, याद रखिएगा, और कॉपर भी आपका एक्सेप्शन होता है। हाफ फील्ड और फुल फील्ड वगैरह के बारे में आपको आइडिया होगा कुछ, और नहीं होगा तो बाद में उसको डिस्कशन करेंगे। एटॉमिक नंबर इसका इक्कीस, इसका चौबीस, इसका छब्बीस, इसका उनतीस और इसका तीस। देखिएगा मैं कॉन्फ़िगरेशन लिखता हूँ सबका, और अभी आप देखिए अपनी आंखों से कि आखिर इन लोग का एक जनरल कॉन्फ़िगरेशन क्या निकलता है। देखिएगा one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two, दो चार छः दस बारह, और हो जाएगा आपका थ्री डी वन। इसमें देखें तो one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, और इसका हो जाता है फोर एस वन, दो दो चार छः दस, दो बारह छः अठारह एक उन्नीस, और three d five, three d five. इस तरह से आप बोलिए कि यार आपको तो यहाँ फोर एस में आपको फुल भरना चाहिए था ना, इसका हाफ फील्ड हो जाता है ना, हाफ फील्ड और इसका भी हाफ फील्ड, क्योंकि ये ज़्यादा स्टेबल होते हैं इस फॉर्म में ना, stability due to more stability, ये जो है कि ये वाला फॉर्म ले लेते हैं कॉन्फ़िगरेशन इनका। इसका लिखे तो one s two dot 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 dot, इसका आ जाएगा फोर एस टू बीस हो गया और थ्री डी सिक्स हो गया। इसका लिखे तो one s two dot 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 three d one यहाँ तक हो गया, सॉरी थ्री डी नहीं, इसका अगर हम लिखे यहाँ तो हो जाएगा आपका फोर एस वन और थ्री डी टेन हो जाता है इसका। इस तरह से यहाँ तो उन्नीस दस उनतीस हो जाता है, ये भी एक्सेप्शन है। और यहाँ पे लिखे तो one s two dot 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 four s two और इसका थ्री डी टेन, सारा भर जाता है। देखिए जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने के लिए आपको किस पे ध्यान देना, लास्ट टू सब सेल्फ को देखिए देखिएगा आप केवल, इसी से आपको ट्रेंड पता चल जाएगा हो क्या रहा है। तो आप देख रहे होंगे कि जो एस के साथ जो ये क्वांटम नंबर आपको दिख रहा है यहाँ पे फोर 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 है, ठीक है, और जो डी के साथ दिख रहा है वो थ्री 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 है, मतलब कि जो डी के साथ नंबर है वह एस वाले नंबर से एक कम है। और आपको दिख रहा होगा कि एस वाले सबसेल में कितने इलेक्ट्रॉन भर रहे हैं, एक या दो, एक या दो, हर जगह एक ही, एक या दो भरते हैं, ठीक है भाई।
उसके बाद डी में एक से दस तक भर रहा है। तो अगर इसका जनरल एक ट्रेंड के अनुसार अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मैं लिखूं तो आप कह सकते हैं कि इसका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपका हो जाएगा, एकदम सिंपल मैं आपको बता रहा हूं, ये हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, एन अगर मैं लिखूं इसका एस के लिए लिखूं एन एस, और इसका इलेक्ट्रॉन जा रहा है एक से दो ना, एस में कितना इलेक्ट्रॉन भर रहा है, कभी एक तो कभी दो, यानी एक से दो के बीच भर रहा है। और डी वाले का लिखूं तो डी वाला का नंबर इससे एक कम है, तो एक कम है उसका अगर एन है तो इसका एन माइनस वन होगा, और ये लिख दूंगा डी, और इसका इलेक्ट्रॉन हो, कितना फील हो रहा है इसमें, किसी में एक हो रहा है किसी में दो, तो एक से दस के बीच इलेक्ट्रॉन फील हो रहा है। यानी कि ये वाला जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया आपका, इसी को बोलते हैं डी ब्लॉक तत्व का जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, यानी कि सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। आप इसमें टिक मार सकते हैं। अगर आप ऑप्शन देखें तो ऑप्शन आपका मैच कर जाएगा। अगर इसको आप देखें, ये मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे, ध्यान से देखिएगा, तो ये क्या क्या मैंने लिख दिया यहाँ पे कि जो एस के साथ नंबर है, एस के साथ जो नंबर यहाँ पे दिख रहा है आपको, उसमें क्या है कि भाई जो नंबर है उसमें डी के साथ वो नंबर उससे एक कम है तो एन माइनस वन कर दिया। एस में इलेक्ट्रॉन एक से दो भर रहा है और डी में एक से दस भर रहा है। And this is your general electronic configuration of D block element. सारे डी ब्लॉक एलिमेंट का आपका कॉन्फ़िगरेशन इसमें सेट हो जाता है। तो इस तरह से ये मैंने बता दिया। तो चलिए ना हम लोग एक बार ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर कौन सा है मेरा, देखिए ऑप्शन नंबर आपका सी है, N minus one D one से टेन और एन एस वन से टू, इस तरह से सी नंबर आपका हो चुका है। तो चलिए अब हम लोग प्रोसीड करेंगे अपने क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के तरफ, क्वेश्चन नंबर चौदह के तरफ।
बोला है कि बी सी एल टू यानी बेरिलियम क्लोराइड का डाइपोल मोमेंट आपसे पूछा है। बहुत ईजी क्वेश्चन है यार, डाइपोल मोमेंट एक लाइन चलिए निकाल के देखते हैं। बी सी एल टू का डाइपोल मोमेंट, अब बी सी एल टू का डाइपोल मोमेंट निकालें तो क्या होगा भाई, देखिएगा इसका स्ट्रक्चर बनाइएगा, बी इधर सी एल और इधर सी एल, ध्यान से देखिएगा, यानी कि दोनों तरफ यार सेम सेम मॉलिक्यूल है, सेम इलेक्ट्रोनिगेटिव वाले इलेक्ट्रोनिगेटिव वाले एलिमेंट है, सी एल सी एल। तो इस कंडीशन में इधर का डाइपोल मोमेंट और इधर का डाइपोल मोमेंट सेम रहेगा, तो आपका इस पर कोई चार्ज डेवलप तो होगा नहीं। डाइपोल मोमेंट का फॉर्मूला क्या होता है, पी बराबर क्यू इंटू डी होता है। तो इसके बीच का जो लेंथ अगर हम देखें अगर बॉन्ड का, तो सिंपल देखेंगे कुछ लेंथ अगर मान लिया, लेकिन यहाँ पे चार्ज डेवलप नहीं हो पाएगा, क्योंकि सिंपल समझिए डाइपोल मोमेंट का मतलब होता है कि चार्ज इनटू बॉन्ड का लेंथ। तो ठीक है भाई, बॉन्ड का लेंथ कुछ है, लेकिन अगर इलेक्ट्रोनिगेटिविटी में डिफरेंस नहीं है अगर यहाँ पे, तो चार्ज ही डेवलप नहीं होगा। तो अगर चार्ज ही नहीं है तो डाइपोल मोमेंट इसका कितना आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। लेकिन अगर अलग अलग एटम होते तो इसका कुछ ना कुछ डाइपोल मोमेंट होता है, यानी कि यहाँ पे जो डाइपोल मोमेंट हो जाएगा आपका, इसका जीरो आ जाएगा। क्यों? क्योंकि ये सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर है, याद रखिएगा, जो सेम इधर है वही सेम इधर है। तो इस तरह का स्ट्रक्चर में अगर आप डाइपोल मोमेंट निकालें तो ये डाइपोल मोमेंट आपका इसका जीरो हो जाता है। ये सिंपल क्वेश्चन है, डाइपोल मोमेंट को डीपली पढ़ेंगे, लेकिन चूंकि अभी आपका एग्जाम है
तो एग्जाम के कारण मैं इसको ज़्यादा डिटेल नहीं कर पा रहा हूँ। तो याद रखिएगा कि डाइपोल मोमेंट किसी भी सिमिलर एटम में डाइपोल मोमेंट का सूत्र होता है चार्ज और गुना में बॉन्ड लेंथ, यानी चार्ज, ये फार्मूला आपके लिए इंपॉर्टेंट है, चार्ज गुना बॉन्ड लेंथ होता है डाइपोल मोमेंट का फार्मूला। तो ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। कितना लोग इसको म्यू से भी दिखाता है, म्यू से भी आप डिनोट कर सकते हैं। तो हमारा इस कंडीशन में बी सी एल टू का कितना हो गया, ये ज़ीरो हो गया। चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन मेरा क्या है, अगला क्वेश्चन मेरा है ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। पूछा है ओ टू का आबंध कोटि, ओ टू का बॉन्ड ऑर्डर। देखिए बॉन्ड ऑर्डर कुछ का मैं बता देता हूं आपको। ऐसे आपने इसके लिए पढ़ा होगा मोलिकुलर ऑर्बिटल थ्योरी, अगर पढ़े होंगे आप, जिसमें कि मॉलिक्यूल्स का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा जाता है, उसमें भी बॉन्ड ऑर्डर निकालने का फॉर्मूला होता है। एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन और बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन की सहायता से निकालते हैं। लेकिन अब सवाल है कि अब उतना तो पढ़ने जाएंगे नहीं, तो कुछ का मैं बता देता हूँ। बॉन्ड ऑर्डर मैंने सिंपल क्या होता है, कितना बॉन्ड बनाता है। जैसे देखिएगा, अगर H है तो सिंगल बॉन्ड होगा, ऑक्सीजन है तो इसके बीच डबल बॉन्ड होता है, नाइट्रोजन है तो इसके बीच ट्रिपल बॉन्ड होता है। तो सिंपल अगर क्लोरीन है हाँ तो इसके बीच सिंगल बॉन्ड होता है। अगर आपसे कोई पूछे भाई कि इसमें बॉन्ड ऑर्डर तू बताओ, आबंध कोटि बताओ, तो ये तो बड़ा आसान है। इसमें हमको दिख रहा है यहाँ पे सिंपल अगर हम देखें, कट किसे गया लाइन, हम्म कितना मिनट हुआ, तो मैंने कुछ मॉलिक्यूल्स का बॉन्ड का स्ट्रक्चर यहाँ बना दिया। आप अपने से ही देख सकते हैं कि यार इसमें तो सिंगल बॉन्ड बना रहा है तो इसका बॉन्ड ऑर्डर एक हो जाएगा, इसका बॉन्ड ऑर्डर दो हो जाएगा, इसका बॉन्ड ऑर्डर तीन हो जाएगा। कितना बॉन्ड बना रहा है उसी को तो बॉन्ड ऑर्डर बोलते हैं। तो इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना हो जाएगा आपका, तीन हो जाएगा, इसका कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। सवाल में किसका पूछा है, ओ टू का पूछा है, कितना होगा, दो आंसर मार दीजिए। और ये नोट भी कर लीजिएगा, हो सकता है आप फाइनल एग्जाम में जाएं और वहाँ पे क्वेश्चन चेंज कर दे, ओ टू के जगह एन टू पूछ दे। तो इस तरह से आपका इसका आंसर हो जाएगा, कितना हो जाएगा भाई, चलिए देखते हैं। इसका आंसर हो जाएगा हमारा आ, दो हो जाएगा। तो दो कहाँ दिया है भाई, आप बंद कोटि, चलिए इसका देखते हैं, अगला पेज में होगा शायद, दो मार दीजिएगा। अब देखिए सिंपल क्वेश्चन यार, इसमें तो कुछ करना ही नहीं है। पूछ रहा है आपसे कि वाटर मॉलिक्यूल्स का जियोमेट्री क्या है। हाइब्रिडाइजेशन आपने पढ़ा है, संकरण बोलते हैं इसको हिंदी में। तो हाइब्रिडाइजेशन तो मैंने काफ़ी डीप आपको पढ़ाया है क्लासरूम में, लेकिन देखिए एच टू ओ का मैं अगर स्ट्रक्चर बना दूं तो कुछ इस तरह का होता है, ध्यान से देखिएगा। ओ, यहाँ पे H, यहाँ पे H, और इसके पास चूंकि दो लोन पेयर होते हैं तो यहाँ पे लोन पेयर आप दिखा सकते हैं इस तरह से। तो ये शेप है वाटर मॉलिक्यूल का। क्या नाम है इसका? इसका नाम है भी शेप, यानी भी आकार, या कभी कभी इसको कहीं कहीं बेंट शेप भी बोल देता है। तो आप इसमें टिक मार दीजिए, मुड़ी हुई आकृति या भी शेप जो भी मारना है। बहुत सारे मॉलिक्यूल्स का जियोमेट्री हाइब्रिडाइजेशन से निकाल सकते हैं, कुछ का वेस्पर थ्योरी से आप निकालते हैं अगर और डीप में जाए तो, जो लोन पेयर वाले मॉलिक्यूल्स का बात करता है। तो ये सारे हम लोग डीप में पढ़ेंगे, लेकिन अभी के लिए तो खैर इतना काफ़ी है मेरे लिए। तो ये वाटर मॉलिक्यूल्स का आकार आपका ये हो गया। तो देखिए ना कौन सा आकार है, मुड़ी हुई आकृति, आप टिक मार दीजिएगा। चलिए भाई बेंट शेप मार दिए। अब बोल रहा है सी एच फोर में सी का हाइब्रिडाइजेशन क्या है। देखिए हाइब्रिडाइजेशन निकालने का एक सिंपल नियम है यार, देखिए आपको करना कुछ नहीं है, इसको उतार लीजिएगा। हाइब्रिडाइजेशन निकालने के लिए आपको सिग्मा बॉन्ड की संख्या बस जाननी होगी। सिग्मा बॉन्ड की संख्या आप जानिएगा तो आसानी से निकाल सकते हैं। जैसे देखिएगा कार्बन चार ही बॉन्ड बना सकता है, तो कार्बन चार बॉन्ड बनाता है तो क्या दिक्कत है, कुछ दिक्कत नहीं है। अगर किसी भी मॉलिक्यूल्स में सिग्मा बॉन्ड की संख्या, किसकी संख्या, सिग्मा बॉन्ड की संख्या अगर दो है, ठीक है, या किसी मॉलिक्यूल्स में सिग्मा बॉन्ड की संख्या तीन है, या किसी मॉलिक्यूल्स में सिग्मा बॉन्ड की संख्या अगर चार है, अगर ऐसा कंडीशन होता है तो इसमें इसका हाइब्रिडाइजेशन होगा एस पी, इसका होगा एस पी टू और इसका होगा एस पी थ्री। सिंपल है। चलिए अब हमसे पूछा है सी एच फोर का, अच्छी बात है भाई। और सिग्मा बॉन्ड किसको बोलते हैं, सिंगल बॉन्ड को बोला जाता है, याद रखिएगा। देखिएगा ध्यान से। तो भाई क्या करें, सिग्मा को पहचानने का नियम मैं बता दूं। बॉन्ड अगर सिंगल है, डबल है और ट्रिपल है तो सिंग, सिम, सिंगल बॉन्ड है तो ये सिग्मा होता है। डबल में एक पाई और एक सिग्मा, और इसमें दो पाई और एक सिग्मा होता है। इस तरह से आप इसको नोट कर लीजिएगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सी एच फोर तो यही है आपका यार, देखिए ना ध्यान से यहाँ पे, तो इसमें ये बॉन्ड सिग्मा हो गया, ये भी बॉन्ड सिग्मा हो गया, ये भी बॉन्ड सिग्मा, ये भी बॉन्ड, क्योंकि सिंगल जहाँ पे है वो सिग्मा ही होगा, ठीक है। क्यों, तो इसके लिए आप केमिकल बॉन्डिंग का वीडियो आप देखिएगा। तो चारों का चारों बॉन्ड सिग्मा है तो हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा, एस पी थ्री हो जाएगा, सिंपल। इसका आंसर आप मारिएगा S P three, S P three आपका आंसर हो गया। टिक मार सकते हैं आप, ऑप्शन देखिए ना कौन सा है इसको, लेकिन नोट कर लीजिएगा, सबसे जरूरी आपका ये सारा चीज़ है ना, तो आप इसको नोट कर लीजिए ताकि क्वेश्चन चेंज भी करे तो दिक्कत ना हो। तो आप एस पी थ्री टिक मार दीजिएगा। सभी तत्वों की एंथैल्पी उनकी संदर्भ अवस्था में क्या होती है, the enthalpies of all elements in their standard states are. देखिए एंथैल्पी का मतलब एनर्जी होता है, सिंपल समझिए, एंथैल्पी मतलब एनर्जी। अब बोला है स्टैंडर्ड स्टेट में, देखिए कोई भी चीज़ जब बनता है ना तो कुछ फॉर्मेशन में उस कुछ एनर्जी लगता है यार, देखिए ध्यान से।
मान लिए कि सिंपल अगर आप जो है हाइड्रोजन को और ऑक्सीजन को मिलाकर वाटर भी अगर बनाते हैं, इसमें कुछ एनर्जी लगता है यार, देख लीजिएगा इसमें कुछ क्या लगता है, एनर्जी लगता है। लेकिन एनर्जी लगता है, आपसे पूछा है कि किसी भी तत्व का उनके स्टैंडर्ड स्टेट में क्या होगा, स्टैंडर्ड स्टेट माने मानक अवस्था में, तो उनका जो एंथैल्पी होगा, देखिए सच बात है कि स्टैंडर्ड स्टेट का स्टेट का मतलब होता है प्राकृतिक अवस्था, हमने बनाया नहीं है उसको, उसका प्राकृतिक अवस्था में, यानी कि वो खुद से जब निर्मित हुआ है, हमने उसको बनाया नहीं, यानी कि उसको बाहर से कोई एनर्जी नहीं दिया, वो प्राकृतिक रूप से पाया गया। तो जो भी चीज़ प्राकृतिक रूप से पाया गया, जिसका फॉर्मेशन, जिसका निर्माण हम लोगों ने नहीं किया, उसको बोलेंगे स्टैंडर्ड स्टेट या मानक अवस्था में। तो उसका एंथैल्पी यानी कि हमने कोई एनर्जी जब नहीं दिया तो उसका एंथैल्पी यानी एनर्जी कितना, जीरो लगा उसको बनाने में, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन उसका जीरो हो गया। तो आप सिंपल जो है कि आप उसको जीरो मार दीजिएगा आंसर। मानक का मतलब यही होता है, प्राकृतिक रूप से वो पाया गया, हमने उसको बनाया नहीं बाहर से एनर्जी देके, तो एनर्जी लगा ही नहीं, तो एंथैल्पी नहीं लगा, तो ये कितना हुआ, एनर्जी जीरो हो गया। तो आप टिक मार सकते हैं, इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा आपका, जीरो मार दीजिएगा, बी नंबर ऑप्शन आपका सही है। अगला क्वेश्चन देखिए ना, एक प्रक्रम समतापी होने के लिए क्या कंडीशन है। देखिए कुछ कंडीशन आपको मैं बता दूं, समतापी नाम से ही क्लियर है, समतापी, समतापी यानी कि आइसोथर्मल, आइसोथर्मल इस तरह से, या फिर एक प्रोसेस होता है रुद्धोष्म, क्या होता है, रुद्धोष्म। ये सब थर्मोडायनामिक्स में मैंने आपको पढ़ाया है, इंग्लिश में इसको बोलते हैं एडियाबेटिक, एडियाबेटिक। ऐसे तो बहुत सारे प्रक्रम होते हैं, समदाबी वगैरह सारा, लेकिन यहाँ पे इतना देखिए ना आप, वैसा कोई भी प्रक्रम जिसमें कि तापमान में कोई परिवर्तन ना हो, तापमान यानी टेम्परेचर फिक्स हो, तापमान स्थिर हो, टेम्परेचर कांस्टेंट हो, चेंज ही ना हुआ हो, यानी कि चेंज इन टेम्परेचर जीरो हो, हाँ तो इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे समतापी प्रक्रम। दुनिया में कोई भी ऐसा प्रक्रम। और एक ऐसा प्रक्रम जिसमें हीट का न लॉस हो न गेन हो, यानी हीट में कोई चेंज ना हो, नो चेंज इन हीट, इसको बोलेंगे रुद्धोष्म। लेकिन हमसे अभी क्या पूछा है, समतापी के लिए कंडीशन पूछा है, तो बोलिए ना डेल्टा टी जीरो, यानी कि चेंज इन टेम्परेचर जीरो, कोई कोई चेंज नहीं होगा टेम्परेचर में। तो इस प्रकार के प्रोसेस को आप बोलिएगा आइसोथर्मल प्रोसेस, आइसोथर्मल कंडीशन, जो भी बोले आइसोथर्मल मतलब चेंज इन टेम्परेचर जीरो हुआ है, मतलब आपने शुरुआत जितना टेम्परेचर पे किया था कोई भी प्रोसेस, लास्ट तक आपने टेम्परेचर को उतना ही रखा, इसी को बोला जाता है आइसोथर्मल। तो आपने सी में इसमें टिक कर दिया। बीसवां नंबर अगर क्वेश्चन देखे तो ध्यान से देखिए, बीसवां नंबर क्वेश्चन बोल रहा है भाई एक केमिकल रिएक्शन है, आप इसके लिए डेल्टा एच और डेल्टा एस का चिन्ह बताइए। अच्छी बात है भाई, डेल्टा एच और डेल्टा एस का चिन्ह बताइए। चलिए जाने कि डेल्टा एच रिएक्शन क्या है मेरा, तो दो मोल क्लोरीन जो है रिएक्शन करके आपका एक मोल क्लोरीन अणु का निर्माण कर रहा है, मॉलिक्यूल्स का निर्माण कर रहा है। अच्छी बात है भाई, गैस गैस गैस। चलिए लिखते हैं रिएक्शन, सोल्व करते हैं, ध्यान से समझिएगा। दो मोल क्लोरीन एटम जो है रिएक्शन करके सी एल टू का निर्माण कर रही है। अच्छी बात है। किस कंडीशन, ये फिजिकल स्टेट इसका गैस दिया हुआ है, तो गैस गैस देखिएगा, डेल्टा एस का मतलब क्या होता है भाई? ये एनर्जी को बताता है। किसको बताता है? एनर्जी, एंथैल्पी, हीट, जो भी आप बोलें इसको, कोई दिक्कत उसमें नहीं है। तो एनर्जी, एंथैल्पी, हीट को बताता है। तो आप खुद देखिएगा कि यहाँ पे इधर जो था ये था Cl, ये था Cl, कै मोल? दो मोल, एक मोल Cl था, और Cl ने एक और Cl परमाणु के साथ बॉन्ड बना करके इधर बन गया Cl Cl, Cl और Cl, Cl और Cl। यानी इसके लिए इसने क्या किया होगा, इस जब बॉन्ड बनता है, याद रखिएगा जब भी बॉन्ड बनता है, बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है, तो इस कंडीशन में हीट जो है रिलीज होता है या लॉस होता है। क्या होता है? लॉस होता है या रिलीज रिलीज होता है। यानी कि कम हुआ हीट, तो कम हुआ तो इसका सिंबल क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा। चलिए डेल्टा एच का पता चल गया हमको। यानी कि जब भी बॉन्ड का निर्माण होता है, बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है, बंध का निर्माण होता है, तो उस कंडीशन में हीट लॉस होता है। तो हीट लॉस होगा तो उसका डेल्टा एच का साइन क्या होगा? माइनस, निगेटिव हो गया। अब पूछा डेल्टा एस, यानी इसको बोलते हैं एंट्रोपी। क्या बोलते हैं? एंट्रोपी। एंट्रोपी का मतलब होता है अव्यवस्था। क्या होता है? अव्यवस्था। इसको मैं एक रफ भाषा में अगर बोलूँ तो अव्यवस्था। जैसे देखिएगा, हम बोलेंगे कि जैसे दो मॉलिक्यूल्स का कोई डब्बा है, इसमें मॉलिक्यूल्स कुछ इस तरह से एकदम अरेंज है, इस तरह से ध्यान से देखिएगा, और इसमें मॉलिक्यूल्स किस इस तरह से है। तो आपसे कोई पूछे कि किस में एंट्रोपी ज़्यादा है कम है, अव्यवस्था होता है, तब बोलिएगा इसमें एस ज़्यादा है और इसमें एस कम है। तो आप देखिए ना, इधर था बेचारा दो मोल और इधर बन के हो गया एक मोल, यानी कि संख्या घटा ना मॉलिक्यूल्स का। तो जब घटा तो आप कह सकते हैं कि एंट्रोपी भी घटेगा। एंट्रोपी क्या होगा? मॉलिक्यूल्स की संख्या जितना कम होगा, समझिएगा कि एंट्रोपी उतना ही कम होगा, और मॉलिक्यूल्स की संख्या जितना बढ़ेगा उसमें उतना ही अव्यवस्था फैलेगा, एंट्रोपी जो है कि आपका ज़्यादा होता जाएगा। तो यानी कि यहाँ पे एंट्रोपी भी घटा, इधर था दो मोल, इधर हो गया एक मोल, अच्छी बात है भाई। तो यानी कि डेल्टा एस भी घट गया, यानी कम हो गया, तो इसका भी चिन्ह होगा माइनस। क्या होगा? माइनस। यानी डेल्टा एच भी निगेटिव और डेल्टा एस भी निगेटिव, दोनों का सिंबल निकाल दिया हम लोगों ने। ऑप्शन देखते हैं कौन सा है भाई, तो ऑप्शन है हमारा अगला पेज में, चलते हैं अगले पेज में भाई। निगेटिव निगेटिव दोनों का दोनों निगेटिव, चलिए देख लेते हैं दोनों का दोनों negative, negative and negative B में आप टिक मार दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अगला क्वेश्चन में चलते हैं। बोल रहा है कि स्थिर दबाव और तापमान पर अभिक्रिया की स्वतः प्रवर्तिता, किस कंडीशन में कोई भी अभिक्रिया स्वतः प्रवर्तित होगा और किस कंडीशन में कोई भी रिएक्शन अस्वतः प्रवर्तित होगा। कंडीशन मैंने बताया, इंग्लिश में स्पॉन्टेनियस होगा, नॉन स्पॉन्टेनियस। देखिए भाई इक्विलिब्रियम चैप्टर में मैंने आपको पढ़ा दिया है, लेकिन फिर भी चलिए एक बार बता देते हैं कि ये सब डिपेंड करता है गिब्स एनर्जी पर ना, इसका नाम है गिब्स एनर्जी, डेल्टा जी से दिखाते हैं।
अब मैं बता दूं कि अगर डेल्टा जी का वैल्यू, डेल्टा जी का वैल्यू अगर निगेटिव हो या पॉजिटिव हो या जीरो हो, इस चीज़ को नोट्स कीजिएगा, यानी कि इसको बोल सकते हैं कि डेल्टा जी जीरो से कम है तभी तो निगेटिव है, अच्छी बात है। यहाँ पे डेल्टा जी जीरो से ज़्यादा है, चलिए भाई इसी को बोलते हैं कि पॉजिटिव, कोई दिक्कत नहीं, सेम चीज़ लिखा मैंने, दोनों सेम है। या फिर डेल्टा जी का मान जीरो है, हाँ तो क्या होगा इससे? देखिए अगर किसी अभिक्रिया के लिए, रासायनिक अभिक्रिया के लिए, रिएक्शन के लिए डेल्टा जी अगर निगेटिव है तो वह रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगा। स्पॉन्टेनियस का मतलब स्वतः प्रवर्तित, स्वतः प्रवर्तित यानी अपने आप चलेगा, बाहर से कोई एनर्जी देने की जरूरत नहीं है उसको। और अगर पॉजिटिव है तो ये नॉन स्पॉन्टेनियस होगा। अच्छी बात है भाई, नॉन स्पॉन्टेनियस होगा तो क्या फ़ायदा, यानी कि अस्वतः प्रवर्तित, यानी कि इसको अगर आप रिएक्शन को करवाना है तो आपको बाहर से एनर्जी देना होगा, ये इसका मतलब होता है। अगर डेल्टा जी है तो वो रिएक्शन इक्विलिब्रियम में है। इस चीज़ को आप नोट कर लीजिएगा, क्योंकि ये चीज़ आपको ट्वेल्थ में भी काम आने वाला है कि अगर किसी केमिकल रिएक्शन के लिए डेल्टा जी जीरो है तो उस रिएक्शन को हम बोलते हैं कि भैया आप इक्विलिब्रियम में हैं, आप साम्य अवस्था में हैं। ठीक है, साम्य अवस्था हमारा क्या पूछा है भाई, स्वतः परिवर्तित होने के लिए क्या कंडीशन है कि भाई डेल्टा जी जीरो से कम होगा। इसको नोट कीजिए आप, इसको नोट कीजिए अभी, और चलिए टिक मार देते हैं हम लोग। तो डेल्टा जी निगेटिव होना चाहिए। सी ऑप्शन आपका सही हो गया भाई, सी ऑप्शन आपका सही हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं। आसान आसान क्वेश्चन है यार, इसमें तो सोल्व करने लायक कुछ है ही नहीं। देखिए ना, ये सवाल आपसे क्या पूछा है भाई कि एक इक्वेशन दिया है एच बराबर you plus P V का, एंथैल्पी का दिया है, एंथैल्पी एनर्जी का दिया है। अच्छी बात है। पूछा है कि भाई एच बराबर you plus P V में यू क्या दिखा रहा है भाई, आपने पढ़ा इंटरनल एनर्जी, किसी भी सिस्टम का कुछ इंटरनल एनर्जी होता है, हर एक सिस्टम का कुछ इंटरनल एनर्जी होता है जिसको यू से दिखाते हैं। तो आप मारिए ना यार, इंटरनल एनर्जी आंतरिक ऊर्जा मार दीजिए टिक, आपका सही हो गया। यू का मतलब आंतरिक ऊर्जा। अगर आप फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स पढ़े होंगे यानी उष्मागतिकी का प्रथम नियम, तो उसमें भी आपको यू दिखा होगा। यू क्या है, आंतरिक ऊर्जा है, इंटरनल एनर्जी है। तो डिटेल का वीडियो आप देखते रहिएगा। और जो लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो में मैं रखूंगा, यहाँ पे आपका एक रिएक्शन दिया हुआ है, देखिए ना, केमिकल रिएक्शन दिया हुआ है। बोला है कि भाई एक रिएक्शन है, कैल्शियम कार्बोनेट टूट रहा है काम में, कैल्शियम ऑक्साइड में और कार्बन डाइऑक्साइड में। तो इसके लिए केसी यानी कि साम्य अवस्था स्थिरांक लिखना है, यानी इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लिखना है। चलिए लिखते हैं भाई। तो कोशिश तो मेरा ये रहे कि सबसे पहले हम लोग रिएक्शन को लिख लेते हैं। अच्छी बात है, रिएक्शन को लिखेंगे। यहाँ पे रिएक्शन बोला है कि भाई देखिए कैल्शियम कार्बोनेट है और वो टूट रहा है, डिकम्पोज हो रहा है। कैल्शियम कार्बोनेट वह टूट रहा है आपका <clears throat> सी ए ओ में और सी ओ टू में टूट रहा है। चलिए कोई दिक्कत नहीं है। हमारा फिजिकल स्टेट तो इसका सॉलिड है, इसका भी सॉलिड है, हमको पता है ये गैस अवस्था में होता है तो गैस लगा दिया। और क्या बोला है भाई, और कुछ नहीं बोला है, सॉलिड है, सॉलिड है, अच्छी बात है। इसके बाद बोला केसी निकालो ना, केसी निकालो। देखिए केसी जब भी निकालते हैं ना आप किसी भी रिएक्शन के लिए, तो आपको कंसंट्रेशन चाहिए सबका ना, कंसंट्रेशन चाहिए किसका किसका, तो आपको कंसंट्रेशन चाहिए रिएक्टेंट का और चाहिए प्रोडक्ट का। देखिएगा ध्यान से, इसमें क्या है कि इसको आप बोलते हैं कि भैया ये प्रोडक्ट है, अच्छी बात है, हिंदी वालों उत्पाद इसको बोलते हैं, और इसको बोलते हैं भैया ये अभिकर्मक है, अभिकर्मक माने रिएक्टेंट है। चलिए इधर हिंदी वाले खुश और इधर इंग्लिश वाले खुश, रिएक्टेंट लिख देते हैं, आर से रिएक्टेंट और इधर प्रोडक्ट है। कुछ करते नहीं है यार, केसी में क्या करते हैं, केसी निकालने के लिए K P, K C, K A, K B, K S P, ये सब तो आपने निकाला होगा इक्विलिब्रियम में, बहुत एडवांस तक आप हम लेके चलेंगे, लेकिन अभी आप इसको देखिए। देखिए इसमें करना क्या है कि रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन, अच्छी बात, सॉरी प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन, उत्पाद का लिख दिए पहले पट्टा में लिख देंगे उसका कंसंट्रेशन, तो लिख दिए बस हो गया। लेकिन बहुत लड़का लोग टेंशन में आ जाता है कि भाई ये तो दिया नहीं है, ये तो दिया ही नहीं है ऑप्शन में। देखिए करना कुछ नहीं है, जब कोई पदार्थ इक्विलिब्रियम में अगर सॉलिड या लिक्विड स्टेट में रहे, सॉलिड या लिक्विड स्टेट में रहे, तो उसका कंसंट्रेशन को हम यूनिट यानी एक मान करके भी काम करते हैं, याद रखिएगा, एक मान लेते हैं। तो कौन कौन सो ये सॉलिड है तो इसका कंसंट्रेशन एक, इसका भी एक मान लीजिएगा, तो एक मानिएगा तो हम क्या करेंगे, यहाँ इसके जगह पे एक रखेंगे और इसके जगह पे एक रखेंगे, तो आपका बचेगा क्या, केवल सी ओ टू। के सी बराबर एक गुना सी ओ टू बटा में एक, यानी कि आपका आंसर आ जाएगा केवल सी ओ टू। देख लीजिए यही है आपका के सी निकल गया। कौन सा ऑप्शन सही होगा आपका, इस चीज़ को थोड़ा फैक्ट को याद रखिएगा, यूनिटी मान के काम कर लेते हैं कभी कभी, सॉलिड लिक्विड अगर रहे तो उसका कंसंट्रेशन को सॉलिड फेज और लिक्विड फेज में रहे तो गैस का नहीं मानेंगे, गैस का जो रहेगा वही लिखेंगे। तो यूनिटी मान करके भी काम करते हैं, तो उस हिसाब से अगर देखें तो हमारा आंसर क्या आ गया, सी ओ टू आ गया। आप खुद ही देख लीजिए ना, सी ओ टू किस में है, ये आपका ऑप्शन नंबर के सी बराबर concentration of C O two, यानी कि डी ऑप्शन आपका सही है। तो यहाँ तक हमने देखा और एक लास्ट क्वेश्चन और देखते हैं, एच टू ओ का संयुग्मी अम्ल, conjugate acid of H two O क्या होगा भाई, कंजुगेट एसिड कहते किसको हैं। चलिए इसमें टिक मारिएगा डी, एच टू ओ का कंजुगेट एसिड निकालते हैं और इसको यहीं लास्ट करते हैं और बाकी क्वेश्चन को हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। तो इसको आप उतार लिए होंगे, ध्यान से इसको उतार लीजिएगा सब लोग यार, इसको सब लोग उतार लीजिएगा। तो इसको अगर नहीं उतारे होंगे तो सब लोग उतार लीजिएगा इसका सॉल्यूशन को। यहाँ देखिए यहाँ पे दिया हुआ है। और क्या करते हैं अब हम लोग, एक छोटा सा क्वेश्चन है कंजुगेट एसिड का, उसको बनाकर और इस वीडियो को लास्ट करेंगे। बहुत बड़ा वीडियो हो जाता है तो बहुत दिक्कत होता है। तो चलिए देखते हैं कंजुगेट एसिड कैसे निकालते हैं। जैसे कोई भी बेस दिया है आपको, ब्रॉन्स्टेड बेस बोलते हैं इसको, बेस बोलिए या ब्रॉन्स्टेड एंड लॉरी का बेस आप पढ़े होंगे, Arrhenius, Bronsted and Lowry, Lewis, Lewis जिसको आप बोलते हैं इंग्लिश में, ये सारे लोगों ने अम्ल और क्षार यानी एसिड और बेस के बारे में बहुत कुछ बताया, लेकिन हमको उससे अभी कोई मतलब नहीं। मेरे पास कोई बेस दिया है ना भाई, चलो एच टू ओ दिया है, एच टू ओ बोलिएगा कि एसिड है कि बेस है, दोनों है भाई, एसिड बेस दोनों है।
एन एच थ्री मान लिए एक बेस, ठीक है भाई। अब इस बेस का मतलब क्षार होता है, हिंदी मीडियम वालों डरिए मत, सबका समस्या का समाधान यहाँ पे, हिंदी इंग्लिश दोनों बताऊंगा मैं। बेस मैंने क्षार है और आपको निकालना है इसका कंजुगेट एसिड, कंजुगेट एसिड रे भाई, कंजुगेट एसिड का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है संयुग्मी अम्ल। तो संयुग्मी अम्ल में जब हम लोग आएंगे यहाँ पे तो इसमें करना कुछ नहीं है यार, H plus जोड़ दो सब में, H plus जोड़ दो, इसमें भी H plus जोड़ दो, जो आपको मिलेगा वो मिल जाएगा संयुग्मी अम्ल। तो उसमें जोड़ेंगे तो क्या होगा, एच थ्री ओ प्लस, अच्छी बात है। इसमें जोड़ेंगे तो एन एच फोर प्लस। तो ये सब बेस में जब हमने H plus जोड़ा तो जो चीज़ हमको मिला ना, यहाँ पे हाइड्रोनियम आयन मिला, यहाँ पे अमोनियम मिला, अमोनिया नहीं अमोनियम, ये सब क्या मिला, तो यही सब तो है कंजुगेट एसिड। तो हमसे एच टू ओ का पूछा है तो एच टू ओ का कंजुगेट एसिड क्या हो जाएगा, हाइड्रोनियम आयन हो जाएगा। सिंपल, आप देखिए ना कितना ईजी है यार। ऐसे मैंने कंजुगेट एसिड से कं... मतलब अगर बेस दिया है तो कंजुगेट एसिड निकाल लेंगे, और अगर एसिड दिया है तो कंजुगेट बेस निकाल लेंगे। तो सारा चीज़ मैंने आपको क्लास में पढ़ाया हुआ है, लेकिन अभी आप इसको बस इतना ही देखिए। कहाँ गया भाई मेरा क्वेश्चन, एच थ्री ओ है या नहीं, आंसर में है, एच थ्री ओ दिया हुआ है, तो ये ऑप्शन आपका सी नंबर सही हो गया। तो इस तरह से हम लोगों ने इतना क्वेश्चन देखा, और चूंकि वीडियो बहुत लंबा हो गया तो आप इसको पॉज कर करके देखिएगा, नोट्स करते चलिएगा और एग्जाम की तैयारी करते रहिए। तो हम लोग मिलते हैं बाकी वीडियो के साथ, बाकी क्वेश्चन के सॉल्यूशन के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और पढ़ाई कीजिएगा। All the best and take care.